तो फ्रेंड्स, जिस तरीके का आपने अभी स्टेटस देखा है, जैसा कि दिवाली आने वाली है और स्टेटस बनाना और अपने फ्रेंड्स को दिवाली की शुभकामनाएं देने की जैसी वीडियोस अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं, जिसके लिए आपको एक ऐप की मदद लेनी होगी जिसका नाम है kinemaster. kinemaster ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और जो लिंक मैं आपको देने वाला हूं उसमें आपको kinemaster का वाटरमार्क भी नहीं आएगा। फ्रेंड्स, जितने भी पीएनजीज वगैरह और फ़ोटोज़ मैं इसमें यूज़ करने वाला हूं वो सारी फ़ोटो पीएनजीज आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। जैसे ही आप इस ऐप पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूं कि हमारे इस चैनल पर आपको स्टेटस से रिलेटेड बहुत सारे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे। आप चाहें तो उनको भी देखकर स्टेटस बनाना चाहते हैं या शौकीन हैं तो आप बड़े ही आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पर अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर हमारे को सबसे पहले प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स, जैसे ही हम प्लस के बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमारे को हमारी वीडियो का रेशो सिलेक्ट करना होगा। सोलह नौ का रेशो हम यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से हम मीडिया में जाएंगे। मीडिया में जाने के बाद हम यहाँ से डाउनलोड में जाएंगे। डाउनलोड्स में मैंने कुछ पीएनजीज रखे हुए हैं। पीएनजी कैसे बनाते हैं उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी और फ़ोटोज़ का जो बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं उसकी वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर भी मिल जाएगा और लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यहाँ पर मैंने कुछ पीएनजीज बनाकर रखे हुए हैं जो मैं इसमें लगाने वाला हूँ। तो अभी हम सबसे पहले यहाँ पर एक बैकग्राउंड ले लेते हैं। मीडिया में जाके यहाँ से हम ब्लैक बैकग्राउंड ले लेंगे। तो हम इस बैकग्राउंड का जो साइज़ है वो उतना बड़ा कर लेंगे जितनी बड़ी हमारे को अपने स्टेटस बनाना है। इसको हम उंगली की मदद से बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तीस सेकंड का स्टेटस होता है तो हम इसको तीस सेकंड का बना लेते हैं। उसके बाद यहाँ से हम लेयर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम मीडिया में और यहाँ से हम डाउनलोड में जाएंगे और डाउनलोड से हम उन पीएनजीज का इस्तेमाल करेंगे जो हमने अभी बनाए हुए हैं। तो जिस प्रकार का आप देख रहे हैं ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। इसको हम छोटा या बड़ा करना चाहते हैं तो उंगली की मदद से हम इसको इसका साइज़ उतना बना सकते हैं। इसको हम ऊपर से सबसे पहले हम इसकी लेयर को अपनी वीडियो के बराबर कर लेंगे, उसके बाद ऊपर से राइट क्लिक करेंगे। हम अगर इसका एक और डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं तो इसी की लेयर पर दोबारा क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हम डुप्लीकेट पर क्लिक करेंगे। उंगली की मदद से हम इसको अगर दूसरी तरफ भी इसी प्रकार का सेट करना चाहते हैं तो हम इसको यहाँ पर इस तरीके से उंगली की मदद से लगा देंगे। यहाँ पर हम राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद हम यहाँ से दोबारा लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे, डाउनलोड में जाकर हमने यहाँ पर जो पी एन जीज बनाए हुए हैं तो वो हम यहाँ पर लेकर के आएंगे। इस प्रकार से आपके सामने ये अभी दिवाली का जो लेटेस्ट पी एन जी है जो हमने बनाया हुआ है वो आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद हम इसकी लेंथ को अपनी वीडियो के बराबर कर लेंगे। यहाँ से अब ये जो है हमारी वीडियो की लेंथ के बराबर हो गया है। यहाँ से हम दोबारा लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे, यहाँ पर हम दोबारा डाउनलोड में जाएंगे और अगर बैकग्राउंड निकाली हुई आपकी खुद की आप फ़ोटो लगाना चाहते हो तो वो भी लगा सकते हैं। बैकग्राउंड कैसे निकालते हैं उसकी जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, जैसा कि हमने आपको बताया। तो अभी हम यहाँ पर ये लक्ष्मी मैया हैं, इनकी फ़ोटो को हम इस जगह पर लगा देते हैं। इस पर हम क्लिक करेंगे, पहले वाली लेयर पर क्लिक करके हम इसको नीचे यहाँ तक ले आते हैं। उसके बाद लक्ष्मी मैया की फ़ोटो पर भी हम क्लिक करके इसको कुछ इस प्रकार से यहाँ पर सेट कर लेते हैं। इसकी लेयर को भी हम अपनी वीडियो के बराबर कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ से लेयर पर क्लिक करके दोबारा से मीडिया में जाएंगे। तो हमारे पास डाउनलोड्स में हम देख लेते हैं कि अभी हमारे पास और कुछ है। आप चाहें तो इसमें और भी फ़ोटोज़ वगैरह लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर कुछ एक फ़ोटो का इस्तेमाल और कर लेते हैं। थ्री डॉट पर क्लिक करके इसके एक डुप्लीकेट लेयर ले लेते हैं और इसको हम यहाँ पर भी कुछ इस प्रकार से सेट कर लेते हैं। उसके बाद हम इसकी जो लेयर है उसको भी अपनी वीडियो के बराबर कर लेते हैं, दोनों लेयर को। और राइट क्लिक करने के बाद हम लेयर में जाएंगे, यहाँ से हम ओवरले में जाएंगे। ओवरले में kinemaster का जो खुद का दिए हुए ओवरलेज होते हैं वो यहाँ से आप गेट मोर से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने कुछ डाउनलोड किए हुए हैं, मैं उनको यहाँ पर लगा लेता हूँ। जैसा कि दिवाली का है तो मैं अभी यहाँ पर दिवाली का मैंने डाउनलोड किया हुआ, आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं शुभ दीपावली का जो kinemaster का बनाया हुआ है उसको मैं यहाँ से इसको लगा लेता हूँ। यहाँ पर इसकी लेयर को हम अपने वीडियो के बराबर कर लेते हैं, इसको हम ओके करते हैं यहाँ से। और उसके बाद हम यहाँ से दोबारा लेयर पर क्लिक करके ओवरले में जाएंगे और यहाँ पर कुछ लाइटिंग वगैरह का भी है तो आप उसको भी चाहे तो अगर अपनी वीडियो में लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से इसको हम रोटेट भी कर सकते हैं, तो मैं इसको रोटेट करके यहाँ से इसको इस कुछ इस तरीके से यहाँ पे सेट कर देता हूँ। यहाँ पर थ्री, थ्री डॉट पर क्लिक करके इसका डुप्लीकेट ले लेते हैं और फिर इसी तरीके का हम यहाँ पर इस कोने में भी लगा देते हैं। ये लाइटिंग का बहुत अच्छा लगता है। और फिर उसके बाद हम दोबारा लेयर पर क्लिक करके और इसकी साइज़ को भी हम अपनी वीडियो के बराबर बना लेंगे। मैं जो अभी ये बना रहा हूँ स्टेटस, इसका मैं लिंक नीचे दे दूंगा डाउनलोड करने के लिए, तो आप इसको डाउनलोड भी कर लेंगे अगर आप चाहते हैं तो। और अब मैं दोबारा यहाँ से लेयर पर क्लिक करूँगा, ओवरले पर क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं कुछ दिवाली के और जो मैं यहाँ पर लगा सकता हूँ वो मैं देख लेता हूँ। जैसे कि लक्ष्मी मैया के पैर हैं, इसको भी हम उठा लेते हैं और इसको छोटा कर देते हैं यहाँ से, और इधर थोड़ा सा हम लगा सकते हैं। यहाँ पर बहुत से आपको kinemaster के जो ओवरलेज हैं वो मिल जाते हैं, तो मैं और देख लेता हूँ ओवरले में जाके यहाँ से। और मिठाई अगर आप लगाना चाहते हो, दीवा जो इसमें दिया हुआ इसको हम ले लेते हैं। इसके साइज़ को उंगली की मदद से आप छोटा या बड़ा करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो मैं इसको छोटा कर देता हूँ। इसका भी थ्री डॉट पर क्लिक करके डुप्लीकेट ले लेते हैं और इसको मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। तो अब इसकी लेंथ को भी अपनी वीडियो के बराबर कर लेते हैं। तो ये भी हमारा जो है वीडियो की लेंथ के बराबर हो गया है। और अब हम यहाँ से लेयर पर क्लिक करते हैं, मीडिया में जाकर डाउनलोड में जाएंगे और यहाँ से मैं आपके सामने अभी एक ब्लैक स्क्रीन जो इफ़ेक्ट है वीडियो में इफ़ेक्ट आ जाता है इससे, इस पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ से इसको पहले फुल स्क्रीन पर ले आएंगे। इसको यहाँ से हम ओके करेंगे और उसकी लेयर पर क्लिक करके हम यहाँ से इसको ब्लेंडिंग की मदद से इसको हम स्क्रीन कर देंगे और इसके बाद यहाँ से हम ऑडियो में जाकर हमारे जो मोबाइल में जितने भी गाने हैं वो हमारे सामने आ जाएंगे। जो भी गाना आप इसमें लगाना चाहते हैं वो गाना आप यहाँ से कोई भी मतलब कि सिलेक्ट करके कोई भी गाना जो भी आपके पास माता के गाने हैं या अच्छा गाना है वो यहाँ से आप इसमें लगा सकते हैं। तो मैंने जैसा कि एक जैसा कि मैंने इसमें एक म्यूज़िक लगा दिया है, तो अब अगर मैं समझता हूँ कि मेरा जो ये वीडियो अब पूरी तरीके से ठीक हो गई है तो मैं इसको डाउनलोड कर लूँगा। उससे पहले मैं यहाँ पर इस म्यूज़िक के एक्स्ट्रा पार्ट को यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ। अब ये कुछ इस प्रकार से आपके सामने नज़र आएगी। और जब अगर ये मेरी वीडियो कंप्लीट हो गई है तो यहाँ पर शेयर के बटन पर क्लिक करके मैं इसको यहाँ से एक्सपोर्ट कर लूँगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले आए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।